हेलो गाइस, आज 31 मार्च 2023 है और आपको पता होगा कि ये आधार कार्ड और pan card link करने के लिए आखिरी डेट थी अभी तक। लेकिन यहाँ पर दो दिन पहले एक बड़ी अपडेट आई है कि आप लोग अब 30 जून 2023 तक अपने pan card में आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं। यानी कि ये कस्टमर्स के लिए एक बड़ी राहत की बात है और यहाँ पर ये बड़ा अपडेट है कि आपको यहाँ पर दो से तीन महीने एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं। जिन लोगों को अभी तक पता नहीं था कि उनको अपने pan card से आधार कार्ड लिंक करना है या फिर जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है, गलती से उनको याद नहीं है, कुछ भी चीज़ें हैं, तो वो लोग अभी यहाँ पर अभी दो से तीन महीने के अंदर में अपने pan card से आधार कार्ड को लिंक कर पाएंगे। तो आज की इस वाले वीडियो में हम आपको लाइव प्रूफ करके दिखाने वाले हैं कि कैसे आपको अपने पैन नंबर से आधार नंबर को लिंक करना है, जिससे कि आपको आने वाले भविष्य में जो भी चार्जेस लगने वाले हैं, जो भी यहाँ पर आपके ऊपर पेनाल्टी लगने वाली है, उससे आप बच सके। तो आज की इस वाले वीडियो में हम आपको सारी चीज़ें लाइव प्रूफ करके दिखाने वाले हैं, साथ ही में एक एक स्टेप बताएंगे भी और साथ ही में यहाँ पर लिंक हुआ है या नहीं उसका स्टेटस कैसे चेक करना है उसकी भी डिटेल आपको इस वाले वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो इसको कंप्लीट देखिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आने वाली है। और साथ ही मैं यहाँ पर मैं बता दूं कि आपको यहाँ पर पूरी चीज़ें, एक एक चीज़ें ऑनलाइन हो जाएंगी, कहीं पर भी आपकी भागा दौड़ी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर बहुत सारे ये लोग सोचते हैं कि अगर हम नहीं लिंक करते हैं तो क्या ही हो जाएगा। आपको बता दूं कि अगर आप नहीं लिंक करते हो तो यहाँ पर हज़ार रुपये की पेनाल्टी लगती है। जब आपको वहाँ पर इनकम टैक्स वाले अधिकारी पकड़ लेते हैं तो वो आपसे चार से पाँच हज़ार रुपये चार्जेस करते हैं, साथ ही में हैरेसमेंट होता है, क्योंकि आपको पता है कि ऑफलाइन में काफ़ी सारी चीज़ें जो है बहुत स्ट्रिक्ट होती हैं, लेकिन ऑनलाइन में आपको लगता है कि ईजी है, तो ऑनलाइन ही आप जल्दी से जल्दी, तो ऑनलाइन काम यहाँ पर बहुत ईजी लगता है, लेकिन जब आपके पास अधिकारी आता है पेनाल्टी लगा देता है तो आपका एक हज़ार के बदले दस दस हज़ार रुपये ले लेते हैं। तो इसी वजह से आप लोग जल्द से जल्द क्या करिए कि इसको लिंक करवा लीजिए। चलिए मैं इस वाले को शुरू करता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर और वहाँ पर आपको बताता हूँ कि कैसे लिंक करना है, उसके बाद बताता हूँ कि कैसे इसका स्टेटस चेक करना है कि लिंक हुआ है नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो गाइस, तो फाइनली आ चुके अपने फ़ोन की स्क्रीन पर और अब चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको अपने pan card को आधार कार्ड से लिंक करना है। तो सबसे पहले आपको आना होगा अपने क्रोम ब्राउज़र पे। क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है दोस्तों इनकम टैक्स। मैं आपको लिख कर दिखा देता हूँ इस तरीके से, income tax dot G O V dot in. आपको इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है। ऊपर आप स्पेलिंग देख लेना, ये वाला स्पेलिंग है, यहाँ पर आपको जो दिख रहा है इतना income tax dot G O V dot in, यह आपको इस तरीके से लिखना है और पूरा सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे फिर आपके सामने ये वाला एक नया पोर्टल आएगा और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अब आपका जो आधार कार्ड लिंक करने का डेट है वो यहाँ पर बढ़ चुका है, 30 जून 2023 तक हो चुका है। पहले यहाँ पर आपको 31 मार्च लास्ट डेट था। अभी मैं ये वाली वीडियो जो शूट कर रहा हूँ ये आपको मैं बता दूँ मैं 31 तारीख को ही शूट कर रहा हूँ, यानी कि आज के दिन लास्ट डेट था। बट अभी आपके लिए यहाँ पर थोड़ा सा राहत दिया गया है, यहाँ पर जो डेट है वो बढ़ा दिया गया है। तो यहाँ पर आपको लिंक आधार करने के लिए यहाँ पर आप देखो काफ़ी सारे ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा ये वाला जो कि है लिंक आधार का, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ये क्विक लिंक्स के अंदर में मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, लिंक आधार पे क्लिक करना है।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने पोर्टल ओपन होके आ जाएगा और कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस खुलता है। यहाँ पर इस तरीके से इंटरफेस खुलने के बाद आपके सामने इस तरीके से बहुत सारे चीज़ें लिखी हुई आएंगी। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर पढ़ सकते हैं और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। तो आपको ऐसे नीचे स्क्रॉल करके आते रहना है और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आप देखिए जो यहाँ पर डेट है वो बढ़ा हुआ है। कैसे, आपको यहाँ पर देखिए 30 जून लिखा हुआ आ रहा है 2022। ये अभी 2022 होकर है, बट 2023 तक यहाँ पर आपका अपडेट हो गया है, डेट बढ़ चुका है और यहाँ पर अब आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप 30 जून तक अपने pan card में aadhar card को link कर सकते हैं। 30 जून तक आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। अब link करने के लिए यहाँ पर आपको अपना pan card नंबर देना है और यहाँ पर आपको aadhar card नंबर देना है। तो यहाँ पर अपना पैन नंबर डाल के फिर यहाँ पर आपको आधार नंबर देना है। चलिए मैं इंटर कर लेता हूँ, उसके बाद फिर आपको मैं बताता हूँ। तो यहाँ पर हमने अपना pan card का पूरा पूरा नंबर अब मैच करवा लेना और साथ ही में aadhar card का पूरा पूरा नंबर डाल लिया है। अब आपको सिंपल सा इस तरीके से नीचे में जो है आके वैलिडेट पे क्लिक करना है। उससे पहले यहाँ पर एक नोट है, मैं उसके बता देना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं कि क्या सभी लोगों को ज़रूरत है यहाँ पर aadhar card link करने का, तो नहीं, जो एनआरआई है उनको ज़रूरत नहीं है। साथ ही में जो इंडिया से बाहर हैं उनको नहीं है, मतलब जो इंडिया के सिटीजन नहीं है, जिनकी उम्र 80 साल से ज़्यादा होगी उनको भी link करने की ज़रूरत नहीं है। जिनका राज्य आसाम है, मेघालय है, जम्मू कश्मीर है, उनको भी यहाँ पर aadhar card link करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, इसके अलावा जो लोग भी बचते हैं उनको ज़रूरत है link करने की। तो यहाँ पर आधार नंबर, पैन नंबर डालने के बाद जस्ट आपको यहाँ वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए हम वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आपके सामने ऑप्शन आ रहा है कि आपका ये जो aadhar card है इस वाले pan card से ऑलरेडी link है। अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ऑप्शन आएगा कि आपका यहाँ पर aadhar card से pan card link करने का रिक्वेस्ट चला गया है और उसके बाद फिर यहाँ पर जो है आपको 5 से 6 दिन का वेट करना है, क्योंकि यहाँ पर link होने में 5 से 6 दिन का टाइम लग जाता है। अगर आपके पास ऑप्शन आता है ये वाला तो आपको मतलब यहाँ पर निश्चिंत हो जाना है कि आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपका पहले से ही link है। लेकिन अगर आपके यहाँ ऑप्शन ऐसा आता है कि आपका यहाँ पर रिक्वेस्ट भेज दिया गया है link करने के लिए, तो फिर यहाँ पर आपको एक हफ्ते का वेट करना है। अब वेट करने के बाद आप कैसे पता कर पाएंगे कि link हुआ है नहीं, तो यहाँ पर मैं क्लोज करता हूँ, इसको बैक करेंगे हम और इसी वाले पेज पे दोबारा से आने के बाद आपको फिर से ऐसे नीचे स्क्रॉल करना है और फिर आपको एक ऑप्शन दिखेगा link आधार स्टेटस का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ से आप 4 से 5 दिन बाद आके यहाँ पर चेक करना है। आप 4 से 5 दिन कम से कम लगते ही लगते हैं link होने में। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको फिर से अपना pan card number, Aadhaar number देना है और यहाँ पर व्यू link आधार स्टेटस पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं फिर से एंटर कर लेता हूँ दोनों चीज़ें, उसके बाद आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हमने दोनों चीज़ें दोबारा से एंटर कर ली है और अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सारी चीज़ें आपके सामने आ रही हैं, link आधार स्टेटस और पैन नंबर मैंने एंटर कर लिया, आधार नंबर एंटर कर लिया। अब आपको सिंपल सा क्लिक करना है व्यू लिंक आधार स्टेटस वाले ऑप्शन पे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको बता देगा कि आपका आधार कार्ड आपके pan card से लिंक हुआ है या नहीं। ये स्टेटस वाला चीज़ है, यहाँ से लिंक नहीं होता, यहाँ से सिर्फ बताएगा कि लिंक है या नहीं। अगर नहीं लिंक रहेगा तो यहाँ पर बताएगा कि your PAN number is not linked to this Aadhaar number, ये इस तरीके से लिख के बताएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या बता रहा है कि ऑलरेडी लिंक है इस वाले से, इस वाले आधार नंबर से ये वाला pan card. तो आपको यहाँ पर घबराने की कोई बात नहीं है, आपका ऑलरेडी लिंक है, आपको यहाँ पर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जिनका यहाँ पर मैंने अभी बताया कि जिनका नई लिंक रहेगा उनके लिए रिक्वेस्ट जाएगा और चार से पाँच दिनों के बाद यहाँ पर आएगा। तो जब आप तुरंत के तुरंत चेक करेंगे तो यहाँ पर कुछ नहीं बताएगा, एरर शो करेगा। आप चार से पाँच दिन बाद आके चेक करेंगे तो आपका भी इसी तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा, ये आपका यहाँ पर pan card Aadhaar card से लिंक हो चुका है। तो इस तरीके से आपको सारी प्रोसेस करने हैं। उम्मीद करते हैं कि मैंने आपको पूरी कंप्लीट जानकारी दी है। डेट यहाँ पर बढ़ चुकी है लिंक करने की, तीस जून दो हज़ार तेईस हो चुकी है। तो आप लोग आराम से इसको लिंक कर पाएंगे। जिसका भी यहाँ पर जो लोग परेशान हो रहे थे कि इकतीस तारीख लास्ट डेट है, जो लोग अभी तक नहीं कर पाए थे या फिर जिनको नहीं पता था अभी तक, वो लोग अभी तीस जून तक कर सकते हैं। उनके लिए यहाँ पर ये बड़ी अपडेट आई है। चलिए इस वाले वीडियो को दोस्तों हम यहाँ पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको मज़ा आएगा। मैंने सारी चीज़ समझा दी है, फिर भी आपको कोई डाउट हो, कुछ और चीज़ पूछनी तो हमें कमेंट करिए। आज के इस वाले वीडियो को हम यहाँ पे एंड करते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड thank you.